Hello students, आज हम practice set 14 देखने वाले हैं। Question number 1, in the table below write the place value of each of the digit in the number 378.025। अभी इस नंबर की हमें प्लेस वैल्यू राइट डाउन करनी है। तो पहले प्लेस वैल्यू राइट डाउन करने से पहले हम प्लेस कैसे डिनोट करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि यहाँ पे यूनिट टेंस हंड्रेड होता है, कौन से भी नंबर का हम प्लेस वैल्यू राइट डाउन करते हैं तो यूनिट से स्टार्ट करते हैं, unit tens hundred thousand ten thousand इस प्रकार से। तो फिर यहाँ पे यूनिट्स प्लेस पे यदि कोई नंबर है तो उसकी वैल्यू 1 होती है, टेंस प्लेस पे होती है तो 10 होती है और हंड्रेड प्लेस पे होती है तो 100। लेकिन यहाँ पे यदि हम Decimal पॉइंट लगाए यूनिट के बाद तो उसकी प्लेस वैल्यू टेंस हो जाती है, टेंथ हो जाती है, हंड्रेड हो जाती है, उसके बाद थाउजेंड हो जाती है। देखो अभी यहाँ पे हमने डिजिट राइट डाउन किया 378.025। तो इसकी प्लेस वैल्यू कैसे हो गई, देखो 3 की प्लेस वैल्यू 3 कौन से प्लेस पे आ गया, 100 प्लेस पे, 7 टेंस प्लेस पे और 8 यूनिट्स प्लेस पे। क्योंकि 378 ये कंप्लीट नंबर था इसलिए 8 की प्लेस वैल्यू 8 यानी यूनिट प्लेस पे आ गया, इसलिए 8 की प्लेस वैल्यू बन गई 8। 7 टेंस प्लेस पे आ गया इसलिए 7 की प्लेस वैल्यू बन गई 70 और 300 प्लेस पे है इसलिए 3 की प्लेस वैल्यू 300। लेकिन अभी Decimal पॉइंट के बाद का नंबर 0 नंबर है लेकिन वो टेंथ प्लेस पे है इसलिए इसकी place value 0 upon ten equal to 0। 2 number है, 2 कौन से नंबर पे है, हंड्रेड नंबर पे है, इसलिए इसकी प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी 2 अपॉन हंड्रेड। तो 2 अपॉन हंड्रेड को ही हम कैसे राइट डाउन करेंगे, यहाँ पे 2 जीरो है इसलिए 2 डिजिट हमें आगे करना है, यानी यहाँ पे 2 लिखा फिर 0 Decimal पॉइंट लगाया और 0 यानी 0 0.02, क्योंकि यहाँ पे 2 जीरो थे इसलिए 1 2 और यहाँ पे Decimal पॉइंट लगाया। उसी प्रकार से 5 कौन से प्लेस पे है, थाउजेंड प्लेस पे है, इसलिए 5 की प्लेस वैल्यू क्या बन गई 5 अपॉन थाउजेंड इक्वल टू क्या, कितने जीरो है 1 2 3, इसलिए यहाँ से 5 से लेके 3 डिजिट काउंट करना है 1 2 3 और यहाँ पे लगाना है Decimal पॉइंट और 0 यानी 0.005 ये बन गई 5 की प्लेस वैल्यू। इस प्रकार से हम उसकी प्लेस वैल्यू राइट डाउन कर सकते हैं। अभी हम क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या दिया है, सॉल्व। अभी यहाँ पे जो Decimal नंबर से इसकी हमें एडिशन करनी है सेकंड नंबर के क्वेश्चन में, सॉल्व करते हैं। देखो इस प्रकार से फर्स्ट एग्जाम्पल दिया है 90.5 प्लस 27.197। अभी इसको राइट डाउन कैसे करना वो इंपॉर्टेंट है। देखो फर्स्ट नंबर राइट डाउन करते हैं 90.5। अभी जो Decimal पॉइंट है वो इंपॉर्टेंट है। अभी यहाँ पे भी Decimal पॉइंट है तो Decimal पॉइंट के नीचे पहले Decimal पॉइंट राइट डाउन कर लेना। फिर यहाँ पे 27 नंबर था तो इसलिए यहाँ पे 27 राइट डाउन किया। अभी Decimal पॉइंट के बाद का नंबर राइट डाउन करेंगे 1 9 और 7, यहाँ पे प्लस की साइन।
देखो अभी यहाँ पे सेवन के ऊपर कुछ नहीं है, नाइन के ऊपर भी कुछ नहीं है, इसलिए यहाँ पे आ जाएगा जीरो जीरो। अभी एडिशन करते हैं, zero plus seven seven, zero plus nine nine, five plus one six, decimal point, zero plus seven seven और नाइन प्लस टू इलेवन, यानी आंसर मिल गया one hundred and seventeen point six nine seven. इस प्रकार से सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं, thirty nine plus seven hundred point sixty five. पहले राइट डाउन किया थर्टी नाइन नंबर, लेकिन यहाँ पे Decimal पॉइंट नहीं था तो भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सेवन हंड्रेड कंप्लीट नंबर है, यहाँ पे Decimal पॉइंट है, इसलिए यहाँ पे राइट डाउन करेंगे ये सेवन हंड्रेड इस प्रकार से और बाद में लगाएंगे Decimal पॉइंट और यहाँ पे सिक्सटी फाइव। थर्टी नाइन के बाद भी कुछ नहीं, इसलिए यहाँ पे मिल गया हमें Decimal पॉइंट और zero zero. Thirty nine point zero zero का ही मतलब क्या हुआ बच्चों, थर्टी नाइन हुआ। थर्टी नाइन भी सिर्फ राइट डाउन कर सकते थे हम, इस प्रकार से भी हम राइट डाउन कर सकते हैं, यानी thirty nine point zero zero plus seven hundred point sixty five. लेकिन देखो ध्यान से देखना है, यहाँ पे Decimal पॉइंट के नीचे Decimal पॉइंट आ गया, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Zero plus five, zero plus six six, decimal point, nine plus zero nine, three plus zero three, seven plus zero seven, इस प्रकार से। नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं। पहला नंबर है फोर्टी, तो फोर्टी राइट डाउन किया, Decimal पॉइंट नहीं था इसलिए हम यहाँ पे Decimal पॉइंट लगा के जीरो जीरो भी राइट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद ट्वेंटी सेवन पॉइंट सेवन है, तो पहले ये जो Decimal पॉइंट है तो Decimal पॉइंट के नीचे राइट डाउन किया, Decimal पॉइंट के पहले था ट्वेंटी सेवन तो ट्वेंटी सेवन राइट डाउन कर लिया। उसके बाद था पॉइंट सेवन, इसलिए यहाँ पे आ गया सेवन प्लस की साइन। नेक्स्ट नंबर, यहाँ पे भी Decimal पॉइंट है तो यहाँ पे ये Decimal पॉइंट लगा लेंगे। Decimal पॉइंट के पहले था टू तो यहाँ पे आ गया टू। उसके बाद Decimal पॉइंट के बाद फोर फाइव वन, तो यहाँ पे फोर फाइव वन, इस प्रकार से। अभी करेंगे एडिशन। वन के ऊपर कुछ भी नहीं इसलिए यहाँ पे जीरो होगा, जीरो, यहाँ पे कुछ नहीं इसलिए यहाँ पे zero, zero plus zero plus one one, zero plus zero plus five five, zero plus seven plus four eleven, carry one, seven plus two nine plus one ten, carry one, four plus two six plus one seven, यानी आंसर मिल गया seventy point one hundred and fifty one, इस प्रकार से। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, सब्ट्रैक्ट। अभी सब्ट्रैक्शन करनी है हमें। फर्स्ट दिया है eighty five, eighty five point ninety six minus two point three hundred and forty five. इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे eighty five point ninety six, decimal point के नीचे Decimal पॉइंट लगा लेना है। Decimal पॉइंट के पहले टू था इसलिए यहाँ पे टू, Decimal पॉइंट के बाद three four five, three four five, इस प्रकार से यहाँ पे सब्ट्रैक्शन के साइन सॉल्व करते हैं। जीरो के ऊपर कुछ भी नहीं बच्चों इसलिए यहाँ पे जीरो है, लेकिन जीरो में से फाइव नहीं जा रहे तो जीरो गया सिक्स के पास, यहाँ पे बचा फाइव, यहाँ पे बन गए टेन, टेन में से फाइव गए फाइव, फाइव में से फोर गया वन, नाइन में से थ्री गए सिक्स, Decimal पॉइंट लगा लिया, फाइव माइनस टू किया थ्री और एट जैसा है वैसा, यानी आंसर मिल गया eighty three point six hundred and fifty. Next six hundred and thirty two point twenty four minus ninety seven, decimal point लगा लेना है पहले, नाइन्टी सेवन है उसके बाद पहले पॉइंट फोर्टी फाइव। अभी सब्ट्रैक्शन करेंगे, फोर में से फाइव नहीं जा रहे तो फोर किसके पास गया, इसके पास, यहाँ पे वन बचा, यहाँ पे फोर्टीन बन गए, फोर्टीन माइनस फाइव किया तो नाइन, वन में से फोर नहीं जा रहा तो वन गया इसके पास, इसके पास बचा वन, यहाँ पे बन गए इलेवन, इलेवन माइनस सेवन किया तो बचा सेवन, वन में से सेवन नहीं जा रहे तो वन गया थ्री के पास, थ्री के पास बचे टू, यहाँ पे बन गए इलेवन, इलेवन माइनस सेवन किया तो फोर, यहाँ पे Decimal पॉइंट था लगा लिया। तो अभी टू में से नाइन नहीं जा रहे तो टू गया, इसके पास बचे फाइव, इसके पास बचे ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस नाइन किया तो थ्री और फाइव जैसा है वैसे का वैसा, यानी five hundred and thirty four point seventy nine. Next example देखते हैं। थर्ड एग्जाम्पल में क्या दिया है बच्चों, देखो two hundred point zero zero five minus seventeen point one hundred and eighty six. अभी सब्ट्रैक्शन करेंगे, two hundred point zero five minus decimal point के नीचे Decimal पॉइंट, यहाँ पे आ गया सेवनटीन और यहाँ पे आ गया वन हंड्रेड एंड एटी सिक्स। लेकिन सिक्स के ऊपर कोई भी नंबर नहीं है इसलिए यहाँ पे है जीरो, तो जीरो में से सिक्स नहीं जा रहे तो जीरो गए, इसके पास बचे फोर और यहाँ पे बन गए टेन, टेन माइनस सिक्स किया तो फोर, फोर में से एट नहीं जा रहे तो फोर गया जीरो के पास, लेकिन कुछ नहीं था जीरो के पास, फिर इसके पास गए, इसके पास भी कुछ नहीं, इसके पास भी कुछ नहीं, तो इसके पास गया तो इसके पास बचे वन, फिर अभी इसके पास बचे नाइन, इसके पास भी बचे नाइन, इसके पास भी बचे नाइन और यहाँ पे बन गए फोर्टीन, तो फिर फोर्टीन माइनस एट किया तो सिक्स, नाइन माइनस वन किया एट, फिर Decimal पॉइंट लगाया, नाइन माइनस सेवन किया टू, नाइन माइनस वन किया एट और वन जैसा है वैसे का वैसा, यानी one hundred and eighty two point eight hundred and sixty four ये मिल गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Avinash travel 42 kilometre 365 metre by bus, 12 kilometre 460 metre by car and walk 640 metre. How many kilometre did he travel all together? देखो यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया गया है अविनाश ने ट्रेवल किया है इतना किलोमीटर बस से, इतना किलोमीटर बाय कार से और 650 मीटर उसने वॉक करके ट्रेवल किया है। तो हमें फाइंड आउट करना है कि उसने टोटल डिस्टेंस कितना किलोमीटर ट्रेवल किया ऑल टुगेदर। ऑल टुगेदर का मतलब होता है बच्चों टोटल मिला के, यानी उसने बस से, कार से और पैदल चल के टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया वो हमें फाइंड आउट करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे इस प्रकार से राइट डाउन करना होगा। पहले अविनाश ने ट्रेवल किया है इतना डिस्टेंस बाय बस, कार और बाय वॉकिंग। उसके बाद हमें फाइंड आउट करना है total distance travel equal to, देखो यहाँ पे टू कॉलम्स बनाए इस प्रकार से, किलोमीटर और मीटर। 42 किलोमीटर 365 मीटर ट्रेवल किया है किससे, बाय बस।
12 kilometre 460 metre travel किया है बाय कार और 640 मीटर के ट्रैवल किया है बाय वॉकिंग। अभी उसने टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया है हमें फाइंड आउट करना है, इसलिए करनी होगी हमें addition. 5 plus 0 plus 0 five, 6 plus 6 12, 12 plus 4 16, 6 carry 1, 6 plus 4 10, 3 13, 1 14, 4 carry 1, 2 plus 2 4 plus 1 5 और 4 प्लस 1 5, यानी 55 किलोमीटर 465 मीटर इतना उसने टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किया। लेकिन हमें आंसर Decimal फ्रैक्शन में बोला था, इसलिए इसको इस प्रकार से भी राइट डाउन कर सकते हैं, 55.465 किलोमीटर। इस प्रकार से भी इसका हम आंसर राइट डाउन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। Ayesha bought 1.80 metre of cloth for her salwar and 2.25 metre for her kurta. If the cloth cost is 120 rupees per meter, how much must she pay to the shopkeeper? देखो यहाँ पे 1.80 मीटर क्लॉथ लिया यानी उसने सलवार के लिए लिया है, 2.25 मीटर उसने कुर्ते के लिए लिया है आयशा ने। तो पहले तो उसने कितना क्लॉथ परचेस किया वो हम फाइंड आउट करेंगे। यानी आयशा ने 1.80 मीटर प्लस 2.25 मीटर का क्लॉथ उसने परचेस किया, ये हम फाइंड आउट करेंगे। देखो इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे। Ayesha bought 1.80 metre cloth for salwar and 2.25 metre for kurta. Total उसने कितना क्लॉथ बाय किया? Total cloth she bought equal to 1.80 plus 2.25। Addition करेंगे इस प्रकार से 4.05 मीटर इतना क्लॉथ उसने परचेस किया। लेकिन जो क्लॉथ उसने परचेस किया था उसकी जो प्राइस थी तो 120 रुपीज पर मीटर थी, लेकिन उसने कितना क्लॉथ परचेस किया? 4.05 मीटर। यानी एक मीटर को यदि 120 रुपीज लग रहे हैं तो 4.05 मीटर को कितने रुपीज लगेंगे बच्चों? तो हमें फाइंड आउट करना होगा। वो किस प्रकार से फाइंड आउट करेंगे? टोटल क्लॉथ निकालनी हमें कॉस्ट की, तो हमें टोटल क्लॉथ किया था परचेस 4.05 और लेकिन जो क्लॉथ था उसकी पर मीटर प्राइस थी 120 रुपीज, इसलिए इसको मल्टीप्लाई करना होगा 120 से। इस प्रकार से देखो अभी मल्टीप्लीकेशन करते हैं, जीरो फाइव जा जीरो, जीरो जीरो जा जीरो, जीरो फोर जा जीरो, प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू फाइव जा, पहले जीरो लगाएंगे, टू फाइव जा टेन, जीरो कैरी वन, टू जीरो जा zero, zero plus one one, two four जा एट, प्लस यहाँ पे लगाएंगे टू जीरो, वन फाइव जा फाइव, वन जीरो जा जीरो और वन फोर जा फोर। करेंगे addition, zero zero one plus five six, यहाँ पे एट और यहाँ पे फोर, वन टू, टू डिजिट के बाद Decimal पॉइंट था इसलिए वन टू यहाँ पे लगाया Decimal पॉइंट, यानी 486 rupees. Therefore 486 रुपीज लगे उसको, यानी उसको टोटल कॉस्ट कितनी लगी कॉस्ट परचेज करने के लिए? 486 उस, रुपीज उसको जो उसने जो कॉस्ट, सॉरी क्लॉथ परचेज किया था उसके लिए 486 रुपीज उसको देने होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Sujata bought a watermelon weighing 4.25 kg and gave 1 kg 750 gram to children in her neighbourhood. How much of it does she have left? देखो अभी सुजाता ने एक वाटरमेलन परचेस किया, उसका जो प्राइस, सॉरी इसका जो वेट था तो 4.25 केजी था, लेकिन उसमें से उसने 1 केजी 750 ग्राम चिल्ड्रन को दे दिया। इन हर नेबरहुड, उसके जो बाजू वाले बच्चे थे, नेबरहुड थे, उनको 1 केजी 750 ग्राम बच्चों को दे दिया। तो उसके पास कितना बचा, लेफ्ट यानी कितना बचा, इसलिए हमें क्या करनी होगी बच्चों, सब्ट्रैक्शन। इस प्रकार से देखो टोटल वेट था वाटरमेलन का 4.25 केजी, उसमें से उसने कितना दिया, 4.25 केजी थी, उसमें से उसने 1 केजी 755 50 ग्राम नेबरहुड को दे दिया, लेकिन उसके पास कितना बचा ये फाइंड आउट करने के लिए हमें करनी होगी यहाँ पे सब्ट्रैक्शन। तो यहाँ पे लेंगे हम 0, 0 माइनस 0 0, 5 माइनस 5 0, 2 में से 7 नहीं जा रहे, यहाँ पे गए 3, यहाँ पे बन गए 12, 12 minus 7 5, decimal point 3 minus 1 2। Therefore she have left, she have left 2.500 gram watermelon. इस प्रकार से उसके पास 2.500 ग्राम इतने केजी, केजी इतने जो केजी है इतना वाटरमेलन उसके पास बचा। 7 नंबर का question, Anita was driving at a speed of 85.6 kilometre per hour. The road has a speed limit of 55 kilometre per hour. By how much should she reduce her speed to be within the speed limit? यहाँ पे एग्जाम्पल में अनीता का ड्राइविंग स्पीड दिया है 85.6 किलोमीटर, लेकिन जो रोड की स्पीड लिमिट दी हुई है वो है 55 किलोमीटर पर आवर। इसलिए उसको क्या करना होगा, उसका जो स्पीड दिया हुआ है वो उसको रिड्यूस करना होगा। इसलिए क्या करना होगा, 85.6 किलोमीटर में से 55 किलोमीटर पर आवर उसको सब्ट्रैक्ट करना होगा, ताकि हमें क्या मिल सके, by how much should she reduce her speed, कितने, अ, इससे उसने स्पीड उसका रिड्यूस किया है, कितने किलोमीटर से उसने स्पीड रिड्यूस किया है वो हमें पता चल सके। फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पे अनीता का ड्राइविंग स्पीड दिया है, स्पीड लिमिट ऑफ रोड दिया है eighty, 55 kilometre per hour, लेकिन उसको वो स्पीड रिड्यूस करना होगा। She reduce her speed equal to कितने किलोमीटर से उसने स्पीड रिड्यूस किया है, इसलिए क्या करना होगा बच्चों, सब्ट्रैक्शन 85.6 माइनस 55.0 कुछ नहीं था 55 के बाद, इसलिए पॉइंट लगा के जीरो राइट डाउन किया। Six point six minus zero six, five minus five zero, eight minus five three. Therefore answer क्या है? 30.6 किलोमीटर पर आवर। यानी उसको कितने किलोमीटर से स्पीड कर, रिड्यूस करना होगा तो 30.6 किलोमीटर, ये है इसका आंसर।